शत्रु का मुकाबला करते हुए वीरता के लिए वीर चक्र विंग कमांडर अब गुर्प कैप्टन वर्थमान अभिनंदन उडान पाइलट विंग कमांडर अभिनंदन 27 फरवरी 2019 को वायू सेना स्टेशन श्रीनगर में ओपरेशनल रेडिनेस प्लैटफॉर्म पर तैनाथ थे सुबह 9 बच कर 55 मिनिट पर उननत हत्यारों से लैस पाकिस्तानी वायू सेना के लड़ाकू वायू यानू को जिन में चौथी पीड़ी के उननत F-16 तथा JF-17 शामिल थे नियंत्रण रेखा की ओर बढ़ते हुए देखा गया लगबग 10 बजे आपको तुरंट शत्रू के वायू यानों को रोकने के लिए संदेश दिया गया आप व्यक्तिगत सुरक्षा की परवाह न करते हुए पूरी निर्भीकता के साथ आके पढ़े असाधारन हवाई सूजबूज और शत्रू के रणनीती की जानकारी होने का प्रदर्शन करते हुए आपने अपने वायू यान वाहित एर इंटरसेप्ट रैडार से निल्ण उचाई के वायू क्षेतर का निरिक्षन किया और पाया कि दुश्मन का वायू यान भारती लड अस्त्रस गिरा रहे पाकिस्तानी वायू सेना के खिलाव जवाबी रणनीती बनाई इससे शत्रू के वायू यान पूरी तरह से तितर बितर हो गए और वापस पुर गए आपने शत्रू के लड़ा को बंबर्शक वायू यानों का पीछा किया और मिसाइल से एक F-16 वायू और युद्ध में शत्रू की एक BVR मिसाइल आपके वायू यान से टकरा गई और आपको शत्रू की सीमा में उतरने के लिए बात दे होना पड़ा एक युद्ध बंदी के रूप में कैद होने के बावजूद आप पूरे सैयम, बहादुरी और गरिमा पून तरीके से शत्र पर भारतिये वायू सेना का मनोबल पढ़ा, इस प्रकार विंग कमांडर वर्थमान अभीनंदन ने अपनी व्यतिकत सुरक्षा की परवाह न करते हुए, अपने करतव्य के प्रती असाधारन समर्पन तथा शत्रू के सामने अदम में साहस और शौरे का प्रदर्शन किया, ग्रूप कैटन वर्थमान अभीनंदन झाल